साथियों नमस्कार। आज मैं आपको सर्दी के मौसम के लिए एक विशेष नुस्खा बताने वाला हूं जो हमारी गाय भैंस बकरी के लिए बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद होगा। आपने अक्सर देखा होगा कि सुबह सुबह के समय जो भी गाय भैंस बीमार होती है या बीमार नहीं भी होती है तो सुबह के समय में लगता है कि एक गाय हमारी कंपकंपी सी छुटी हुई है उसे, या हमारी भैंस जो है वो कंपन कर रही है, बकरी को कंपन की समस्या हो रही है। सुबह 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 ये अक्सर समस्या रहती है तो पशुपालक भाई की धड़कनें बढ़ जाती है और यार इसको पता नहीं क्या हो गया और खाना पीना बंद है, दूध भी नहीं दिया और कंपन कर रही है। तो उस स्थिति में पशु चिकित्सक के आने से पहले हमें कौन सा नुस्खा इस्तेमाल करना है कि तुरंत आपकी गाय भैंस बकरी जो है वो बिल्कुल ठीक हो जाएगी। तो फ्रेंड्स, नुस्खा शुरू करने से पहले मैं आप सभी का धन्यवाद देना चाह रहा हूं कि आप हमारे इस चैनल को इतना लाइक कमेंट शेयर और सब्सक्राइब कर रहे हैं। धन्यवाद आप सभी का। और आप लोगों के लिए जितने भी सवाल है आपके, हर कमेंट्स का हम जवाब देते हैं, लेकिन कहीं पे अगर चूक हो भी जाए तो मैं माफ़ी चाहता हूं। और आपको एक रास्ता बता रहा हूं कि इंस्टाग्राम पे DD ramawat के नाम से आप वहां जाएं और फॉलो करके रखें। जितने भी हमारे फॉलोअर्स हैं कंटिन्यूअसली उनकी हर समस्याओं का समाधान हो रहा है। तो आप अपनी जो भी समस्या है वो हमें भेजें, हम ज़रूर समाधान करेंगे। तो साथियों, जो नुस्खा तैयार करना है इसके लिए हमें तीन चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। पहली चीज़ है अजवाइन, दूसरी चीज़ है चीनी यानी शक्कर जो हम घर पे काम में लेते हैं, और तीसरी चीज़ है साथियों जर्दा यानी तंबाकू। तंबाकू की कुछ पत्तियां ही इसमें काम कर जाएगी। हमें करना क्या है, इस्तेमाल कैसे करना है, हमें एक अंगारा लेना है जलता हुआ, जो खीरा जिसे हम बोलते हैं, या तवा जो है, गरम तवा भी ले सकते हैं। गरम तवे के ऊपर हमें पाँच ग्राम अजवाइन डालनी है, पाँच ग्राम चीनी डालनी है और दो तीन ग्राम के आसपास हमें बीड़ी वाला या जर्दा या तंबाकू डालनी है। वो डाल करके उससे जो धुआं निकलने वाला है उस धुएं में हमारे पशु को सांस लिरवाना है। यानी उसको हम तवे को उसके सामने ले जाएंगे तो जो धुआं है उसकी नाक में जाएगा और नाक में जाने से तुरंत उसकी नाक में से कुछ पानी निकलेगा और जितना भी छोटा मोटा इन्फेक्शन उसको हुआ है वो एकदम से ठीक हो जाएगा। तो इस नुस्खे का इस्तेमाल जब भी आपके पशु को सुबह सुबह लगे आपको कि सर्दी लगी है या कंपकंपी है तो आप ज़रूर करें।